Hello everyone, this is Kaushal and I welcome you to Modulation CUET. आज हम इस लेक्चर में हम आपको बताने वाले हैं एवरेज के बारे में। जैसा कि हम सीरीज चला रहे हैं यहाँ पे जीरो टू हीरो सीरीज, ठीक है। इस सीरीज के अंतर्गत हम क्या कर रहे हैं, सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं उनके प्रैक्टिस सेट्स को देख रहे हैं और वहीं से कोशिश कर रहे हैं कि कुछ कॉन्सेप्ट्स हम वहां से कुछ अगर सीख पाए, लर्न कर पाए और कैसे उन लर्निंग जो हमारी है यानी वो जो कॉन्सेप्ट्स है उसको किस तरह से हम उसको यूज में ला पाए क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को जानना एक चीज है और उसको ही आप देखोगे इंप्लीमेंट करना दूसरी चीज है, राइट। तो इसी सीरीज में आज हम करने वाले हैं एवरेज का। ऑलरेडी हमारे चैनल पे आप देखोगे परसेंटेज के सारे के सारे सेट 1, सेट 2, सेट 3 मैंने दे रखे हैं। This is set 1, that is basic level का, ये क्या है, बेसिक लेवल का क्वेश्चन होने वाला। क्लियर है? ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट करे हम लोग चलते हैं आगे क्वेश्चंस के तरफ, ठीक है। Find the average of the following set of scores, that is this this this. इसका हमें एवरेज निकालना है। So first of first first of all हमें करना क्या चाहिए, हमें एक चीज की जानकारी होनी चाहिए कि एवरेज निकलता कैसे है। तो पहला चीज हम देखेंगे यहाँ पे क्या, एवरेज कैसे हो, निकलता है। So this is average. Average का फॉर्मूला कैसे निकलता है, that is sum of observation, sum of observations, ठीक है। जितने भी ऑब्जर्वेशंस हैं उनको हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं और फिर टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। That is number of observations, ठीक है। इसे आप लोग नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। जो भी हमारा एवरेज होता है वो किस तरह से निकलता है, ये बेसिक फॉर्मूला है, ठीक है, हमें पता होना चाहिए इस बारे में। That is average जब हम निकालते हैं तो उसे कैसे निकालते हैं, total number, the sum of the observation upon total number of observations, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप ध्यान से कि ऑब्जर्वेशंस का सम कैसे निकलेगा, इन सबको हम क्या करेंगे, ऐड करने वाले हैं यहाँ पे, और फाइनली टोटल नंबर ऑफ जो ऑब्जर्वेशंस होगा उसे हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। सो 253, पहले हम सम निकाल लेते हैं। 253 plus 124 plus 255 plus 534 plus 836 plus 375 plus 101 plus 443 plus 760, ठीक है। और इसे हमें किससे डिवाइड करना पड़ेगा, देखते कितने नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 से हमें डिवाइड करना है, यानी इन सबको हमें ऐड करना है और फाइनली 9 से डिवाइड करना है। चलो चलो ऐड करते हैं इन सबको, ठीक है। इन सबको अच्छे से ऐड करते हैं। 0 3 1 5 6 14 1 2 3 1, Eight thirty six three six six thirty six three six eight one upon nine, three six eight one upon nine आएगा। इसे हमें फिर से क्या करना होगा, नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ से कर सकते हैं, देखो नाइन से इसको कट करेंगे फोर आ जाएगा, दो नंबर एक साथ ले रहे इसलिए जीरो, और नाइन से कट गया ये एटी वन, फोर जीरो नाइन, ठीक है। अच्छा ऑप्शन नंबर यहाँ पे अगर डी में क्या होगा, फोर जीरो नाइन होगा एक्चुअली, ठीक है। डी में क्या ऑप्शन होगा, four zero nine, and this is the right answer, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, फोर नाइन जीरो हो गया, फोर जीरो नाइन आएगा, ठीक है, और बाकी सारे कुछ सही है। आप इसको कर सकते हो, बहुत आसान सा है। आप लोग भी यहाँ पे क्या कर सकते हो, इन सारी चीजों को ऐड करोगे, इनका सम निकालोगे, and at the same time उसके बाद क्या करना है, आपको टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से इसे डिवाइड कर देना। टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने यहाँ पे, नाइन है। इसको जैसे ही आप सॉल्व करोगे ये आंसर आ जाएगा four zero nine it will be right, ठीक है। या यहाँ पे ऑप्शन क्या दे सकते थे वो, नन ऑफ दीज, राइट। चलो यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज का एरर हो गया, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो आगे करते हैं। Find the average of the following set of scores. फिर से वही क्वेश्चन है, इन सबको क्या करना है, ऐड करना है, और फिर हमें क्या करना है, जितने नंबर होंगे उससे डिवाइड कर देना। That is one two three four five six seven eight. Total number of observation कितने, एट हैं, इन सबको जोड़ना है और एट से डिवाइड कर देना, ये हमें एवरेज दे देगा, ठीक है। ऐड कर दो आप, one two four plus eight five six plus three three one plus two two seven plus nine six three plus three three eight plus two fifty nine plus six sixty two. इन सबको क्या करना है, हमें एट से डिवाइड करना है, ये हमें एवरेज देगा, ठीक है। तो जोड़ लो, two plus nine eleven eleven eight eighteen nineteen three twenty two twenty two twenty nine thirty thirty six four zero six आ गया, forty five six nine six आ गया, सेवन थर्टी सेवन, ठीक है, थ्री सेवन सिक्स जीरो आ रहा है, ठीक है, थ्री सेवन सिक्स जीरो आ रहा है, ठीक है, आप देख सकते हो थ्री जीरो सिक्स सेवन आएगा, ठीक, थोड़े थ्री सेवन सिक्स जीरो, ठीक है। जैसे इसको आप सॉल्व कर लेते हो, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें एट से डिवाइड करना है। क्या करना है, हमें एट से डिवाइड करना है। देखते हैं एट से डिवाइड हो रहा है क्या, फोर सिक्स सिक्स जीरो, ठीक है, आ, आ, चलो फोर से कट कर देते पहले, ठीक है, फोर से कट करते हैं, ये क्या आएगा नाइन वन और six that is four zero, और ये आ गया फोर से कट करने पे टू, इसको कट करेंगे हम क्या आएगा, that is four सेवन जीरो, फोर सेवेंटी आ रहा है, राइट। सो यहाँ पे जो मैंने आपको तीनों चारों ऑप्शन दिए हैं ये नहीं होगा, इसलिए नहीं दिया क्योंकि सारे ऑप्शंस हमेशा ऐसे होंगे, ऐसा जरूरी नहीं। क्या ऑप्शन आ रहा है? ई ऑप्शन आ रहा है, that is none of these. क्या आ रहा है? None of these, none of, ठीक है, दीज। चलो, क्यों-, क्योंकि ऑप्शन का आंसर क्या आ रहा है? 470 आ रहा है। क्या आ रहा है आंसर? 470। आप सिंपल से कर, क्या करोगे, इसको ऐड करोगे, इसका सम लेना हमें और फाइनली से क्या करना है, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर देना है, आपके आंसर आ जाएंगे। ठीक है, बहुत सिंपल से कैलकुलेशन, आप इजिली इसको कर सकते हो। ठीक है, चले आगे, बहुत अच्छा। तो पहले वाले जो फॉर्मूला पे हमने दो क्वेश्चन देख लिया है, आगे आने वाले जो क्वेश्चन होंगे उसमें थोड़ा सा चीजें अलग होंगी। What will be the average of even numbers between 11 and 63? 11 and 63। तो चलो आप लोगों को एक चीज पता नहीं होगा होपफुली। देखो एक और तरीके से हम एवरेज निकाल सकते हैं, जैसे first number plus last number, और इसे जब हम 2 से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या दे देता है, वो एवरेज दे देता है। बट इसके लिए हमें क्या चाहिए, फर्स्ट नंबर भी चाहिए और लास्ट नंबर भी चाहिए। ऐसा कब कर सकते हैं? ऐसा तभी करेंगे जब हमारे पास कुछ ऐसा इन्होंने लिमिट करके रखा होगा इन्होंने। ठीक है, इन्होंने बोला what will be the average of even numbers between 11 and 63। तो 11 एंड 63 के बीच में, तो 11 के बाद कौन सा नंबर होगा जो इवन होगा? 12। ठीक है, क्या होने वाला है? 12। और 63 से पहले क्या होता है, वो 62 होता है, वो इवन नंबर। तो देखो फर्स्ट नंबर इस सीरीज का और लास्ट नंबर इस सीरीज का हमें पता है, करेक्ट। यानी हमें एक्चुअली उस पूरे पूरे ऑब्जर्वेशन का first number at the same time हमें लास्ट नंबर अगर पता हो, ठीक है, क्या 63 के बाद वाला इवन नंबर ले सकते हैं? 64 ले सकते हैं क्या? नहीं ले सकते, बिकॉज यहाँ पे साफ साफ उन्होंने क्या बोला, बिटवीन, उसके बीच के ही नंबर को लेना है। सो बीच के नंबर में लास्ट इवन नंबर क्या होने वाला है, 62, और फर्स्ट इवन नंबर क्या होने वाला है, 12। हम यहाँ पे कुछ नहीं, इसको पुट करेंगे, that is 12 upon 62 upon 2, that is 74 upon 2, it will be 37। 37 हमारा आंसर आ रहा है क्लियरली। ठीक है, आप उस मेथड से मत करने जाना, आप ऐसे नहीं करोगे कि फाइंड करना है जितने भी इवन नंबर हो तो आप लिख रहे हो 12 प्लस 14 प्लस 16 प्लस 18 प्लस 20 22, सबको ऐड करोगे, उतने नंबर से डिवाइड करोगे। सो आपके एग्जामिनर्स आपसे ये सवाल तब पूछेंगे जब आपको अगर ये फॉर्मूला नहीं आता होगा तो आप बहुत परेशान हो जाओगे। एग्जाम में आपको आराम से इसमें 3 से 4 मिनट लग जाएगा पूरे चीजों को ऐड करने में और डिवाइड करने में। सारे आप सम ले लोगे इस चीज का एंड फाइनली जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आएंगे उससे आप डिवाइड करोगे। So that will give you the result, but at the same time it will kill a lot of time, right. तो हमें क्या करना है, ये फॉर्मूला हमें आना चाहिए। ठीक है, हमें first number plus last number upon 2 वाला फॉर्मूला आना चाहिए। होपफुली आप लोगों ने लिख लिया होगा, नोट डाउन कर लीजिए इसे, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला था। ठीक है, Next, find the average of all the prime numbers between 61 and 90. 60 and 90. So यहाँ पे हम वो फॉर्मूला क्यों नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि जो डिफरेंस है वो सेम नहीं है, ठीक है। पिछले वाले फॉर्मूले का सबसे पहला क्राइटेरिया क्या है, यहाँ पे जो डिफरेंस होना चाहिए, कॉमन डिफरेंस, वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। या तो मान लो हम इवन नंबर्स निकाल रहे हो, या फिर हम ऑड नंबर्स निकाल रहे हो, या सारे नंबर के सीरीज के बीच में थ्री थ्री का डिफरेंस है। पढ़ा होगा आप लोगों ने कभी ना कभी एपी के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में हमने क्या नोटिस किया था कि कॉमन डिफरेंस होना चाहिए, 2 का, 3 का, 4 का, 5 का, कुछ भी हो सकता है, but that common difference should be there, ठीक है। बट प्राइम नंबर में क्या ऐसा होता है, कभी डिफरेंस 1 का होता है, कभी डिफरेंस आप देखोगे 2 का हो जाता है, कभी डिफरेंस वो 5 का हो जाता है, कभी डिफरेंस 7 का हो जाएगा, कुछ अलग-अलग तरह के डिफरेंसेस आएंगे। यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, सारे के सारे प्राइम नंबर्स को लिखना पड़ेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है यहाँ पे, that is the find the average of all the prime numbers between 60 and 90, ठीक है। अगर 60 एंड 90 हमारा दिया हुआ है तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, पहले 60 टू 70, 70 टू 80 और 80 टू 90 कौन से कौन से प्राइम नंबर है इसके बारे में हम लोग लिख लेंगे, ठीक है। चलो क्या करना है हमें, 60 से 70 के बारे में हम क्या करेंगे यहाँ पे लिख लेंगे। कौन से कौन से होते हैं यहाँ पे, देखो आप प्राइम नंबर्स, कौन से कौन से प्राइम नंबर्स होंगे यहाँ पे, कौन से कौन से प्राइम नंबर्स, चलो देखो तो 61 इज द प्राइम नंबर, ठीक है, और 67 भी क्या है, एक प्राइम नंबर है। 70 एंड 80 के बीच क्या क्या प्राइम नंबर है, 71, 73 और 79। 80 एंड 90 के बीच इट इज 83 एंड 89, ठीक है। चलो तो ये सारे हमारे क्या है प्राइम नंबर से 60 और 70 के बीच, 70 और 80 के बीच और 80 और 90 के बीच। अगर ये हमें नहीं आएगा तो क्या हमसे क्वेश्चंस बन पाएगी, नहीं बन पाएगी, ठीक है, इसीलिए हमें ये आना चाहिए। हम एवरेज निकालेंगे तो क्या करना होगा बताओ, एवरेज के लिए हमें इन सबको ऐड करना पड़ेगा, दैट इज 61 प्लस 67 प्लस 71 प्लस 73 प्लस 79 एंड, uh, सॉरी ये हमें क्या करना है, और भी ऐड करना है नंबर्स, ठीक है, हमें और भी नंबर्स ऐड करना पड़ेगा, प्लस 83 प्लस 89। इसे हमें कितने नंबर से डिवाइड करना है, 1 2 3 4 5 6 7, 7, that is sum of the observation upon total number of observation. यहाँ हम ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है बताओ, यहाँ पे हमारे पास जो पिछले नंबर थी दैट इज वो एपी में थी, दैट इज अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में थी, यानी जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम था, दैट इज 2 का डिफरेंस या 3 का डिफरेंस या 4 का डिफरेंस। अगर ऐसे सीरीज में चले तो फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर को हम ऐड करके 2 से डिवाइड करके वहां से एवरेज निकाल सकते हैं। बट इस केस में देखो प्राइम नंबर्स के बीच ऐसा नहीं हो रहा है ना, कभी डिफरेंस 1 का रहता है, जैसे 2 एंड 3 के बीच 1 का डिफरेंस, यहाँ देखो 6 का डिफरेंस, यहाँ 2 का डिफरेंस, यहाँ 6 का डिफरेंस, अलग अलग डिफरेंस आती है, तो हमें निकालना पड़ेगा, ठीक है। इसको आप ऐड करोगे तो 7 8 9 3 ठीक है, 523 अपॉन 7, 523 अपॉन 7, ठीक है। आप इसको क्या करोगे, डिवाइड कर लो 523 को, ठीक है, 523 अपॉन 7 है ना, 523 अपॉन 7 आ रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सिंपली इसको डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे हम, इसे सिंपली डिवाइड करेंगे। 7 से डिवाइड करो 523 को, 7 टाइम्स में क्या आएगा 49, 3 एंड 3, हम 4 टाइम्स में क्या करेंगे, यहाँ से 28 लाएँगे और यहाँ 5 आ जाएगा, ठीक है। एक डेसिमल आने पे 0, 7 आने पे 49, ठीक है, 1 आ रहा है, 74.7, 74.7 and this is the right answer. तो कुछ भी नहीं किया हमने, प्राइम नंबर्स के जो भी 60 से लेकर 90 के बीच था हमने सारे प्राइम नंबर्स निकाल लिए, उन सबको ऐड किया और फाइनली हमारे पास क्या आ चुका है, सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस। जब आपके पास सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस आ जाए तो आप क्या करोगे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस उसे डिवाइड कर दोगे, आपके पास एवरेज आ जाएगा। देखो बहुत बेसिक लेवल का क्वेश्चन है, बट थोड़े अलग-अलग कैटेगरीज है, तो मैंने इसलिए आपको ये सारे क्वेश्चंस करवाए हैं। ऐसे ही एग्जाम्स में सीधे-सीधे क्वेश्चंस आते हैं, आप लोग प्लीज प्रीवियस ईयर का जो मैंने करवाया हुआ वो देख लीजिए, ठीक है। Calculate the average of the cubes of first 5 natural numbers, ठीक है। या तो एक तरीका है, फर्स्ट 5 नेचुरल नंबर्स का क्यूब निकालो। एग्जाम्पल मैं समझाता हूं आपको, दो तरीके से बना सकते हैं। देखो जैसे 1 का क्यूब 1, 2 का क्यूब 8, 3 का क्यूब 27, 4 का क्यूब 64 एंड 5 का क्यूब इज 125, ठीक है। एक काम क्या कर सकते हैं हम, इन सबका एडिशन कर सकते हैं, इन सबका सम करेंगे एंड फिर इसे 5 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। स्टिल अ लेंथी प्रोसेस, इन सबको ऐड करना, फिर क्या करना, 5 से डिवाइड करना, ठीक है। अगर ये 5 नंबर ना हो गया क्या होता, 10 तक होता तो और हेक्टिक हो जाता हमारे लिए। क्या करना पड़ता, 6 क्यूब, 7 क्यूब, 8 क्यूब, सबका हमें वैल्यू निकालना पड़ता, सबको हमें ऐड करना पड़ता और फाइनली जितने भी नंबर देते हैं, सपोज 10 तक दिया है तो 10 से हमें डिवाइड करना पड़ता, ठीक है। इससे आसान तरीका क्या है, आपको क्या करना है, एवरेज ऑफ क्यूब्स याद रखने हैं, एवरेज ऑफ क्यूब्स याद रखना है। कैसे निकालते हैं एवरेज ऑफ क्यूब्स, देखो इसका एक फॉर्मूला है, n into n plus one का होल स्क्वायर अपॉन 4, ठीक है। तो कितना उन्होंने बताया, 5 नेचुरल नंबर, दैट इज 5। तो यहाँ पे 5 पुट कर दो आप, देखो 5, 5 प्लस 1 का whole square upon 4, that is 5 into, ये 5 प्लस 1 6 होगा, 6 का स्क्वायर क्या होता है 36 अपॉन 4, इससे आप कट करोगे 9 आ जाएगा, 9 into four is nine into five is forty five. देखो आंसर आ गया। ये फॉर्मूला हमें क्यों आना चाहिए, क्योंकि हम अगर ये फॉर्मूला जानते हैं तो यहाँ पे वैल्यू हो सकता है 15 का दे दे, एग्जाम में 20 का दे दे, ठीक है। तो आप क्या करोगे, यहाँ तक 20 का क्यूब निकालते रहोगे और उसको फिर ऐड करोगे, क्या उसको 20 से डिवाइड करोगे, इतना हेक्टिक काम करोगे क्या, नहीं। तो आपको क्या करना है, सिंपली सिंपली आपको क्या करना है, ये वाला फॉर्मूला लगाना है और इससे काम बन जाएगा। क्लियर है ये चीज? चलो आगे बढ़ते हैं। The average of 8 numbers is 14. The average of 6 of these numbers is 16. What is the average of the remaining 2 numbers? ठीक है, अगर 8 नंबर का एवरेज क्या है, 14 दिया हुआ है इन्होंने, ठीक है, और 6 नंबर का एवरेज इन्होंने 16 दिया हुआ है। चलो ठीक है, निकाल लेते हैं। तो यहाँ से हमें क्या करना है, एवरेज भी पता है, ठीक है, एवरेज भी हमें पता है, ठीक, और हमें क्या पता है, एवरेज के साथ साथ हमें, हमें नंबर्स भी पता है, पता है। तो हमें क्या करना है, सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस निकाल लेना है, टोटल सम कितना होगा वो निकाल लेना है, ठीक है। सम के लिए फॉर्मूला क्या होगा बताओ, सम निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होगा, average into number of observations, ठीक है, वही same formula, average is equal to क्या था, sum of observation upon number of observation, वहीं से हमने डिड्यूस कर लिया, ठीक है। एवरेज कितना लिखा है देखो बताओ, 14, ठीक है, और टोटल नंबर कितने हैं यहाँ पे, 8 नंबर्स हैं, तो इंटू 8 करते हैं। चलो 14 एट ज़ा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 2 1 112 आएगा, यानी 14 एट ज़ा 112, ये तो आराम से हम लोग कर सकते हैं। The average of 6 of these number is 16, तो देखो हमारे पास टोटल सम कितना आया है इतने का, नेक्स्ट जो सम हमारा आ रहा है वो कितना आ रहा है, 16 इंटू 6 का, दैट इज 96, ठीक है। What is the average of the remaining 2 numbers, तो देखते हैं कि पूरा पूरा सम कितना आया था, 112, पूरे पूरे 8 नंबर्स का सम कितना आया, पूरे अगर 8 नंबर को हम जोड़ दें तो कितना आएगा 112, जिसमें से 6 नंबर्स कितने हैं, 96 है, तो बचे 2 नंबर कितने होंगे, 112 माइनस 96, ये 2 नंबर का सम होगा, ठीक है। इसको जैसे आप सॉल्व करोगे क्या आएगा, ये सिक्स, आ, सिक्स प्लस सिक्स, सिक्सटीन आ जाएगा, राइट, 16 आ जाएगा, ठीक है। और 16 टोटल अगर सम है तो हम क्या करेंगे, कितने नंबर्स बच गए हमारे पास, 2, तो 16 upon 2 that is is equal to 8, 8 हमारा सही आंसर होगा। क्या किया हमने, 8 नंबर्स का जो एवरेज दिया हुआ 14, उससे हमने सम निकाल लिया, यानी टोटल उनका एडिशन कर दिया है। फिर हमारे पास जो 6 नंबर है, 6 नंबर का उन्होंने जो 16 बताया, 16 बताया है, उसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो पहले केस में 112, दूसरे केस में 96 आया, ठीक है। हम देखेंगे 2 नंबर के लिए कितना और सम बचा हुआ है, कितना बचा हुआ है, तो इसको माइनस करेंगे तो 16 आएगा। और फाइनली इन दोनों का इन्होंने एवरेज पूछा था तो हमने 2 से डिवाइड कर दिया, यानी 2 नंबर का एवरेज पूछा है तो हमने 2 से डिवाइड किया, इट विल बी 8। क्लियर है, 8 हमारा आंसर होगा। क्लियर है, होपफुली आप लोग इसको जल्दी से नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस वाले सेशन का। Average age of 5 boy is 16 years, ठीक है। तो टोटल सम निकालो, इन पाँचों बच्चों का एक्चुअली अगर एज को क्या करा जाए, जोड़ दिया जाए सबके, तो कितनी होगी, 16 into five that is is equal to 80। 80 साल के ये लोग टोटल हो जाएँगे। इन लोगों का पूरा उम्र अगर जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, 16 into five that is 80 years, ठीक है। चलो इसमें से बताया गया कि चार बच्चों का उम्र कितना है, छह साल और तीन महीने का इनका क्या है, एवरेज है। चार बच्चों का जिसमें से छह साल और तीन महीने एवरेज है, ठीक है। तो हम लोग निकालते हैं, तो हम क्या करेंगे, सब निकालेंगे किसका, फोर बॉयज का। कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। थ्री मंथ के लिए क्या करते हैं बताओ, थ्री मंथ अगर है तो थ्री अपॉन ट्वेल्व करना पड़ेगा। क्यों, तीन महीने को मुझे साल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी थ्री अपॉन ट्वेल्व करना पड़ेगा, ठीक है। ये हमने कर दिया और इसी को फोर टाइम्स करना है हमें। क्लियर है ये बात, फोर टाइम्स हमें करना है। चलो, जिन जिनको पता है ये चीज कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ये देखो ध्यान से, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, sixteen plus three upon twelve, ठीक है। अगर पता है आपको तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो आज जान लो, ठीक है। क्या कर सकते हैं हम इसे इस तरह से भी फ्रेम करते हैं, जितने भी मिक्स्ड फ्रैक्शन होता है उसे हम लिख सकते हैं इस तरह से, राइट। और हम इसी तरह से लिखेंगे, ये क्या आ जाएगा, वन बाई फोर आ जाएगा, four into sixteen plus one by four, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई इससे करो, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो, four into sixteen plus four को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, वन बाई फोर से भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। हमने फोर से इंडिविजुअली मल्टीप्लाई किया, सिक्सटीन को भी और वन बाई फोर को भी। This is sixty four and this is one, यानी यानी सिक्सटी फाइव ईयर्स का ये टोटल हो जाएगा। और देखो आसानी से समझ भी सकते हो, तीन तीन महीने का अगर चार बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, एक साल, और फोर इंटू सिक्सटी फोर करोगे तो क्या होगा, सिक्सटी फोर, यानी पैंसठ साल के ये चार बच्चे का एज है मिलाकर। तो तुमसे क्या पूछ रहा है, the age of the fifth boy. एक बात बताओ, पांच बच्चों का अगर टोटल उम्र अस्सी साल है, उसमें से चार बच्चों का उम्र हमारे पास कितना आ गया, सिक्सटी फाइव ईयर्स आ गया है, तो पांचवें बच्चे कितने साल का होगा बताओ, वहां से eighty minus sixty five that is fifteen years का, है ना, फिफ्टीन ईयर्स का, ठीक है। दैट इज एट्टी टोटल बच्चे का उम्र था, सारे का एड एडिशन, एंड हमारे पास फिफ्थ फाइव फोर नंबर्स के जो बच्चे हैं उनका एडिशन क्या आ रहा था, सिक्सटी फाइव। तो हमने यहाँ से देखा एट्टी माइनस सिक्सटी फाइव क्या आएगा, फिफ्टीन आएगा, and this is the right answer, ठीक है। चलो, सो थैंक्स अ लॉट, आपने इतना पेशेंटली इस चीज़ को सुना है। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो इसे लाइक सब्सक्राइब करें और लोगों तक शेयर भी करें, ठीक है। हमारे डिस्क्रिप्शन में आप एक गूगल फॉर्म है, उसे प्लीज़ फिल करें एंड वहाँ से जो भी आपको क्वेरी आ रही है, जो भी परेशानी आ रही है या लेक्चर आपको अच्छा लग रहा है, वो हमें कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिख के बताएं। ये हमारे लिए भी बहुत ज़रूरी है ताकि हमें पता चल पाए कि हम आपके लिए और किस तरह से अच्छे वीडियो, अच्छे कंटेंट्स या और कुछ अलग आप करना चाह रहे हो, अलग कुछ और जानकारी चाह रहे हो, वो हम आप तक ला पाए, ठीक है। So thank you so much and God bless you.